Good morning eighth class eighth class आज हम आपका सब्जेक्ट हिंदी पढ़ेंगे और हमारे हिंदी का पार्ट नंबर नौ है। पार्ट नंबर नौ जिसका नाम है SAMAY KA MAHETV-i। हम इसमें पढ़ेंगे अपने समय के महत्व के बारे में कि समय के क्या महत्व होता है, समय की इम्पोर्टेंस क्या होती है और जो समय का महत्व को नहीं समझता उस व्यक्ति के साथ क्या होता है। तो स्टूडेंट चैप्टर हम स्टार्ट करते हैं। सभी मनुष्य समय पर अपना काम समाप्त कर ले, यह कर ले या उस किसान की तरह आलस करे जिस जिसने उपजाऊ मिट्टी में फसल उगाई और उसकी फसल सोने की तरह लहराई भी। इसमें क्या बोल रहे हैं कि सभी जो मनुष्य हैं उसे अपना काम समय पर ही ख़त्म कर लेना चाहिए। जिस तरह किसान आ, आलस करे, बिना आलस करे अपनी क्या करता है, अपनी फसल को उगाता है और सोने की तरह उसकी फसल लहराती है, किंतु फसल को काटने के बदले वह आलस कर गया तो उसका परिणाम क्या हुआ कि सारे फस, फसल पक्षियों ने साफ कर डाली। मतलब क्या करा किसान ने, उसे काटने का आलस कर दिया तो उस, उस मतलब कि आलस कर दिया तो क्या हुआ, उसकी जो सोने की तरह फसल लहराई थी वो सब पक्षियों ने साफ कर डाली। भारी मन लिए निर्धन किसान क्या करता, अब उसकी सारी फसल खराब हो गई तो किसान क्या करता, बस पछता ही सकता है। मतलब क्या कर सकता है वो, पछता ही सकता है। कबीर के एक दोहे में सारी बात, कबीर ने एक दोहे में सारी बात कह दी है। जो एक कबीर है उनका एक दोहा है, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परलय होएगी भौरी करेगा कब। मतलब कि वो क्या कह, जो कबीर है वो क्या कह रहे हैं, जो हमारा काम है वो हमें कल की जगह, जो हमारा कल का काम है वो हमें आज ही करना चाहिए और आज का काम हमें अभी करना चाहिए। सचमुच में समय पल भर में ही बीत जाता है। लेखक क्या कह रहे हैं कि सच में जो हमारा समय है वो पल भर में ही बीत जाता है। कई बार हम ज़रूरी काम और महत्वपूर्ण कामों को भी टालने का प्रयास करते हैं और जब परेशानी अपने चरम पर पहुंचती है तब हम चलते हैं। क्या होता है, जो हमारे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम होते हैं वो भी हम क्या करते हैं, बात के लिए टाल देते हैं, लेकिन जब परेशानी बहुत ऊपर तक पहुँच जाती है तो हम उस काम करने को चलते हैं, किंतु तब तक इतना व्यक्त इतना वक्त भी नहीं होता कि उस काम को हम कर सकें, लेकिन टाइम सारा निकल जाता है, हमारे पास इतना भी टाइम नहीं होता कि हम काम कर सकें। कई बार हमारी हम सारी पढ़ाई परीक्षा के पहले दिन के लिए ही टाल देते हैं और यह नहीं सोचते कि उस दिन अचानक कोई आपदा आ, आ जाए या यानी बिजली गुल हो जाए या तबीयत खराब हो जाए अथवा अचानक मेहमान मेहमान आ जाए तो निरंतर रह जाएंगे। यथा हमें मतलब कि क्या कह रहे हैं लेखक कि हम क्या सोचते हैं कि हम कल पढ़ लेंगे, कल पढ़ लेंगे और कल कल करते ही हमारे पेपर आ जाते हैं और हम पढ़ नहीं पाते। और हम एक दिन पहले ही जब पढ़ने बैठते हैं तो हमारे साथ कोई भी मुसीबत हो सकती है, लाइट जा सकती है, हमारे घर में कोई आ सकता है या हमारी तबीयत ख़राब हो सकती है। अगर ऐसा हो जाए तो क्या होगा, हम उस दिन भी पढ़ नहीं पाएंगे।
हमें भूख लगती है, उसके बाद खाना शुरू बनाना शुरू किया जाता है या भोजन की व्यवस्था पहले से ही कर ली जाती है। क्या हम चोट लगने के बाद दवा खरीदने बाजार की ओर भागते हैं या घर में पहले से ही दवा रखते हैं ताकि किसी अचानक वाली परिस्थिति के लिए प्राथमिक उपचार हो सके। हम क्या करते हैं कि जब हमें चोट लगती है तो हमारे पास हमेशा हम अपने घर में ही चीज़ को रखते हैं कि अगर हमें चोट लगे तो अचानक हम उस दवाई को यूज़ कर सकें। क्या हम अचानक बिजली गुल हो जाने पर मोमबत्ती टॉर्च की व्यवस्था के लिए भागते हैं या इस प्रकार की सुविधा पहले से ही हमारे घरों में विद्यमान होती है? क्या होता है जब लाइट चली जाती है तो हम पहले से अपने घर में मोमबत्ती या टॉर्च का इंतज़ाम करके रखते हैं। हमें प्यास लगने पर कुआँ तो नहीं खोदते ना। समय रहते ही अपनी सुविधा और आवश्यकता की व्यवस्था हर समझदार व्यक्ति करता है। मतलब क्या है कि हमें समय के अनुसार या अपनी आवश्यकता के अनुसार हर व्यक्ति क्या करता है, अपनी पहले से ही अपनी सुविधाओं को रखता है। यहाँ तक कि जीव जंतु भी समय रहते अपनी सुविधा सुविधा की व्यवस्था कर लेते हैं। इसमें क्या कहते हैं, जीव जंतु होते हैं, जो जानवर होते हैं, वो है भी अपने समय रहते ही अपनी सुविधा का इंतज़ाम कर लेते हैं। चींटी वर्षों से पूर्व ही ढेर सारा भोजन अपने बिल में जमा कर लेती है, चाहे इसके लिए उसे लगातार मेहनत करनी ही क्यों ना पड़े। जो चींटी होती है वो पहले ही मतलब कि काफ़ी साल पहले ही अपना सारा सामान, अपने खाने का बहुत सारा जो भोजन है अपने बिल में इकट्ठा कर लेती है। पक्षी अंडा देने से पहले ही अपना घोंसला बना लेते हैं। जो पक्षी होते हैं वो क्या करते हैं, अंडा देने से पहले ही अपना घोंसला बना लेते हैं। तो फिर हम ऐसा क्यों नहीं कर सकते? समय के साथ तालमेल बिठाना ही बुद्धिमानी होती है। लेखक इसमें क्या कह रहे हैं, जब जीव जंतु पशु पक्षी ही समय समय से पहले अपने लिए हर चीज़ की व्यवस्था कर लेते हैं तो हम मनुष्य ऐसा क्यों नहीं करते? समय के साथ तालमेल बिठाना ही बुद्धिमानी, मतलब कि समय के साथ समय के अनुसार ही कार्य करना एक बुद्धिमानी है। या तो हम सोचना यह तो हमें सोचना होगा कि समय को किस प्रकार बांध पाए। यह हमें खुद को सोचना पड़ेगा कि हम किस तरीके से अपने काम को अपने समय के अनुसार बांध पाएंगे। समय को बांध सकने का अर्थ है समय की कदर करना। इसमें क्या है कि समय को बांधने का अर्थ क्या होता है, समय की कदर करना। मनुष्य ने सभ्यता के आरंभ होने के साथ साथ ही समय की कीमत पहचानी थी। मतलब कि क्या हुआ, मनुष्य ने जैसी सभ्यता शुरू हुई थी उसके साथ साथ ही समय की कीमत को पहचानना शुरू किया था और मह और महत्व जानकर समय के साथ साथ ही चलने की कोशिश करी। जब हमें SAMAY KA MAHETV-i पता चल गया तो हमने क्या करा, समय के साथ ही चलने की कोशिश करी। मानव ने सूर्य के उदय होने और अस्त होने के समय को बांधने के लिए घड़ी की खोज की और वर्षीय प्राप्त चलने वाले समय का चक्र या कैलेंडर का आविष्कार कर बांधने की कोशिश की। मतलब कि क्या करा लोगों ने, समय के अनुसार ही घड़ी का, घड़ी की जो थी, घड़ी का मतलब कि घड़ी की शुरुआत करी, घड़ी की खोज करी, कैलेंडर की खोज करी, ताकि हम लोग समय अनुसार, दिन अनुसार अपना काम कर सकें। हर स, आ, हम समय को बाँध तो नहीं सकते, किंतु समय के साथ ज़रूर चल सकते हैं। हम समय को नहीं बाँध सकते, मतलब कि हम अपने अनुसार समय को नहीं रोक सकते, लेकिन हम क्या कर सकते हैं, समय के अनुसार समय पर रहकर अपना काम कर सकते हैं। यदि हम हाथ पर हाथ रखकर बैठे जाएँ तो समय का उचित संकलन नहीं करेंगे तो हमारे पास हाथ मलते रह जाने के अलावा कुछ नहीं बचेगा। लेखक क्या कह रहे हैं कि हम अगर समय के अनुसार अपना काम नहीं करेंगे तो हम क्या करेंगे, समय आ, समय को खो देंगे और हाथ पर हाथ रखकर बैठे जाएँगे तो समय को खो देंगे और बाद में क्या होगा, हमें पछताने के सिवा कोई भी, हमारे पास समय पछताने के सिवा कोई भी और दूसरा ऑप्शन या दूसरा काम नहीं रहेगा, हमारे पास सिर्फ एक ही रास्ता रह जाएगा, पछताना। तो स्टूडेंट, ये था हमारी फर्स्ट वीडियो, इसमें हम अपने समय के महत्व के बारे में पढ़ रहे थे। आगे का चैप्टर हम अपना कंटिन्यू करेंगे सेकंड वीडियो में।